Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मैं भी ठीक हूँ। स्वागत करती हूँ मैं अपने VR Family 11Vlogs में एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज की रेसिपी हम सूजी से बनाएंगे। तो रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिया हुआ है 1 cup suji, और जिस भी कप से आप मेज़रमेंट लेते हैं उसी कप से हाफ़ कप आपको दही लेना है। तो ये मैंने घर की बनाई हुई दही है, तो हाफ़ कप मैंने दही ले लिया और सूजी और दही को अच्छे से मिक्स कर देंगे। Then mix करने के बाद हम इसे ढक के आधे घंटे के लिए सूजी को फूलने के लिए रख देंगे। सूजी फूल रही तब तक हम इसमें डालने के लिए vegitable तैयार कर लेंगे। ये देखिए सूजी फूल चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो भी vegitable आपको पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने एक टमाटर कट किया हुआ है, एक प्याज बिल्कुल बारीक कट किया हुआ है, दो हरी मिर्च और थोड़ी सी मैंने मटर डाले हैं। आप लोगों को जो भी vegitable पसंद है आप इसमें पालक या जो भी vegitable आपको पसंद है उसमें आप ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च वगैरह, ये सारी चीज़ें। बहुत ही हेल्दी ये breakfast है। breakfast में बहुत ही 10 मिनट में बनने वाला ये recipe है। सिर्फ सूजी को जो फूलने के लिए रखते हैं वही टाइम एक्स्ट्रा लगता है, अदरवाइज़ इस recipe को बनाने में ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ 10 मिनट लगता है। बहुत ही हेल्दी और breakfast है। इसमें मैंने मटर ऐड किया एज़ पर और एज़ पर test मैंने नमक ऐड किया और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी ज़्यादा थिक भी नहीं होगी और बिल्कुल पतला भी नहीं होगा। इसमें ऐड किया मैंने ब्लैक पेपर, थोड़ी सी ऐड करेंगे रेड चिली। अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसमें मिर्ची स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी ऐड करेंगे एक पिंच हल्दी पाउडर, कलर के लिए आप हल्दी पाउडर ऑप्शनल है, स्किप भी कर सकते हैं। मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा था इसलिए मैंने इसमें नमक ऐड किया। कंसिस्टेंसी मुझे थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी लग रही थी, इससे 2 से 3 चम्मच और मैंने इसमें पानी ऐड की। मिला लेंगे और इसके लिए फ्राई पैन चढ़ाया, इसमें mustard seed का, आ, mustard seed डाला, उसके बाद से धनिया जो बैटर है इसको फैला लेंगे। तो आपको जितने भी छोटे-छोटे बनाना है वो ऐसे भी कर सकते हैं। मैंने एक मोटा सा पिज़्ज़ा शेप में मैंने एक बार में ही एक इसको डाल के बना लिया और बाद में मैं इसको कट कर लूँगी।
तो आप चाहें तो इसको छोटे छोटे चीला के साइज़ का भी बना सकते हैं, बट मैंने एक ही बार में बनाया इसको। नीचे से वो बहुत अच्छे से सिक गया है। अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे, देन इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और फिर अगेन mustard seed डालेंगे। जैसे mustard seed चटक जाएगी उसके बाद से हम इसे दूसरे साइड से इसको पलट के डाल देंगे सिकने के लिए। बहुत ही कम ऑयल में बनने वाला breakfast, हेल्दी breakfast है। तो ये दूसरे साइड से भी मैंने इसे डाल दिया। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको हम कुक करेंगे। ये ऑलमोस्ट सिक गया है। अभी हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसे मैं साइड से देख रही थी, वो सिका बहुत ही अच्छा फ्लफी सा बन गया एकदम। तो vegitable वाले उत्पम बन, बन के तैयार है। इसे हमने प्लेट में निकाला। पिज़्ज़ा कटर के हेल्प से आप इसको भी कट कर सकते हैं, बट मेरे पास पिज़्ज़ा कटर नहीं था तो मैंने चाकू के हेल्प से इसको कट किया। देख सकते हैं कैसे बना ये। इसको हम किसी भी चटनी के साथ में इसको सर्व कर सकते हैं। तो मैंने टमाटर और लहसुन की चटनी बना रखी थी, तो उस टमाटर के साथ में मैंने सर्व किया। आप लोग चाहें तो इसे भी, इसे किसी भी जैसे जैसे लाइक मूंगफली की चटनी बना सकते हैं, कोकोनट की चटनी बना सकते हैं, उसके साथ आप सर्व कर सकते हैं इसको।
अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी। तो thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ में।